बहुत वेटिंग आ गए थी लेकिन फिर भी I'm so sorry for being late for the 10 minutes थोड़ा वो तंग्रेजी जानने की कोशिश राहूल सर के साथ रहते जाते और कैसे हैं आप लोग बढ़िया हैं परसों हम लोगोंने सेशन एक चलाया था शरदधमनू का जिसमें जैशंका प्रशाज जी का हम लोगों बो देखा था क्या था जीवन परिचय हो ठोड़ा को फड़ा शुूर्द मामला खतम हो गया था धा घ़य हु cageya था टैम ली बच पाया था और रहे भाउन्स-वन लोग आकास दिखे जी वेने साथ वीडियो फॉर फॉर्स टाइंग इस तक्ति में माइंड आम नॉट ऑन नेचियर बट इस दकॉंपल्शन माइंड विटेंड विटेंग तैंक्यू थैंक्यू थैंक्यू इतना भीशान अंग्रेजी आप लोग देंगे भाई साथ हिंदी का मास्तर तो इसमें घूम जाएगा आधरनी बिने मिश्रा जी साधर प्रणाम देखिए बिने भिया का स्वास्ते कुछ गरबर हो गया था बीच में वार्ता हुई मैं भी कल बनारस में था बिने भिया का मेरे पास फोन आया और हम लोग ने चर्चा की जी मैं कल छुटी पे ता मैं जुटाrí घ्चा भी आ है कि मंशु भिया क्या पड़ा होगा है कि स्वागत स्वागत भी ऱ्रृच जी बहुत वह स्वागत बहुत-वह भार्णाम भी बहुत है कपिल प्रणार स्वागत कैसे हैं लॉकुमांजी बूड ppeल और यहह था हाँ मैं कल फिर बनागस में था रेनू सिंग कोई वाटसएप कांटेक्ट टेलिग्राम पे हर चीज अउलेबल है जो चीज चाहिए होगा आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगी अगर इस दिक्कत हो तो मैं बताएगा ठीक है टेलिग्राम पे चीज़ें उलेबल हैं जो जो च पर बाकी लोग भी जूड़ जाएं फिक लास स्टार्ट किया जाए आज हम सोच रहा है श्रदा मनू फिर सुरू से चालू करें कैसा रहेगा कि बीच में से चालू करें जहां से छोड़ा था हम लोगों ने हैं मैं सोच रहा था श्रदा मनू जो है इस वीडियो के दम शु सब्सक्राइब ना देखिए मैं नम नहीं पर पार रहा हूं सभी हाश्टेग स्टूड़ जाएने स्वागत बिया बहुत बहुत धिन्यवाद नमर था बाढ़ने भी नी हलो विल्कुल किशानिंकल है जी स्वागत अभिनन दन जी हां जी हां स्टूडेंट्स के लिए रश तो भी मेसेज़ेस परे हूंगे मैं कल का अगर पेंडिंग फसे हुए मेरे पास तो मैं उसको कल फोवर्ड कर दूँगा दूसरी बात की बनारा समाने से लगए 200 किलमेटर दूर पढ़ता है जहां पर मैं हूँ आने जाने में भी काफी जादा समय किल होता है फिर स्कूल भ प्रिंस पांडे शुरू करते हम सुरू से तो हम लोग को दें तो पता है ना कि स्रदधा कौन है मनु कौन है इसमें तो कुई कंफूजन किसी को है नियुक क्षी हुए महिला और मनु धरती पे एक मात्र बची हुए मनुष्य धर्ती पे पुरा जल प्रलय हो चुका है, पुरा संसार समापत हो चुका है, संसार की रचना नए सीरे से करनी है, जैशन का प्रशाजी अपनी शुरुआत वहीं से करते हैं, इसमें श्रग्धा और मनु दो नाम है, श्रग्धा हमारी वह इस्त्री पात्र है और मनु वह पु इतने स्पीड में चलेंगे फिर उसका डीटेल करना शुरू कर देंगे ताकि रिवाइज हो जाएगा पवंदूतिका तो है भाई पवंदूतिका तो पूरा बन चुका वीडियो पवंदूतिका में कहें परशान हैं मैं फिर से बता दूँ जैशंका प्रशादी छायावाद के प्रमुक अस्तम्ब हैं छायावाद के जो चार मिन अस्तम्ब हैं प्रशाद पंत निगाला और वर्मा प्रशाद यानि जैशंका प्रशाद निगाला यानि सुरिकांतर पाथी निगाला वर्मा यानि महादेवी व प्रतिमानों का अत्यथिक प्रियोग कल्पना शिल्ता इमेजिनेशन आईए देखते हैं सभी लोग को एक बाफे से गुड मॉनिंग और लोटते हैं सीधे कमेंट में आप कोशिश करिएगा कि बहुत जगूरी चीजें हो तो ही कमेंट में दी जाएं बाकी को कमेंट्स होता है सीधे चलते हैं अपने बोड़ की तरफ श्रद्धा और मनू मैं पर फिर से बता दूँ पूगा संसार जल प्रले हो चुका है पूगे संसार में भारी बारिश हुई है पूगा सब कुछ दूब चुका है जितने पशू पौधे प्रांगी थे हर प्रकार के स्रिष् का निर्मायिन को करना है हां श्रद्धा वहां पे गांधार देश की कैसी कन्या है जो वहां पूर्व से उपस्थित है मनू नाओ से वहां पहुचते हैं गंभीर अवसाद में हैं डिप्रेशन में हैं मैंने बताया भी था कि अगर कि हमारे घर किसी एक बेक्तिकी मृत्य हो प्रशान ठाकुर जी आप या तो परसंट ही घटा लीजिए या पढ़े ही लीजिए ठीक है जो पढ़ाया जा रहा है परसकते हो तो पढ़िए न परसकते हो तो नमस्कार 30% चक्र मत पढ़िए भी 30% में क्या कटा है क्या जुगा है यह पिछले वीडियो में हम लोग पढ़ना है दूसरी बार यह जो मैं व्याक्षा करा रहा हूं इस व्याक्षा पर फोकस इसलिए होईएगा क्योंकि इसी व्याक्षा पर आधारित आपको 10 अंक के उत्तर देने हैं दो दो अंक के 5 प्रशन आपके सामने मिलेंगे इसी में से कोई पध्यांश मिल जाएगा और इस पध्यांश पर आधारित प्रशन होंगे इसलिए भी से ध्यान दीजिए कि पध्यांश आपको अच्छे से समझ में आ जाए क्योंकि हर एक पध्यांश 10 नंबर समेटे हुए हैं हमें नहीं पता है कि परिच्छा में कौन सा पध्यांश कहां से पूछ दिया जाएग इसलिए भी से ध्यान रखे कि हर एक पध्यांश आपके लिए बहुत महत्तपोंड है और श्रग्धा मनु चैप्टर एक्जामनेशन पॉइंट आप यूसे बहुत महत्तपोंड है जिसको जानना हो 24 मार्च को मैंने एक वीडियो बनाया था कैसा लगा पेपर उसको आप द लड़ियां थोड़ा बातूनी होती है इसलिए श्रग्धा पहले बोली है मनु बेचारा चुक्चा पढ़ा हुआ है श्रग्धा पूछती है कौन तुम हे मनुष्य हे प्राणी यहां बैठे हुए हो तुम कौन हो उस आधार पे पूछती है कि एक अपनी तरफ से एक्जा किनारे पर जैसे समुद्र में ज्वार या भाटा आता है लहरे उठती हैं तो समुद्र के अंदर जितने भी रत्न है वो रत्न छिटक करके बाहर आ सकते हैं ज्वार के साथ और फिर पानी लोट गई तो रत्न नहीं लोटा लेकिन पानी लोट गया समुद्र से ज्वार आय फेकी गई एक मली हो अब संसार रूपी सागर है संसित जलनीधि में रूपक लगा हुआ है संसार रूपी सागर संसार रूपी सागर में तरंगो द्वारा फेकी गई एक मली हो कर रहे निर्जन का चुपचा प्रभा की धारा से अभिशेक इस निर्जन का इस सुनसान अस्थ कोई नहीं रहता इनसानों की वंस्ति नहीं है यहांстав है इस अस्थान विशेष की संदर्टा को बढ़ा रहे हो आगे बात करते हैं शरग्धा फिर आगे कहती है कि यदि ऐसा नहीं है तो क्या है मधुर विश्रान्थ और एकान्थ मैं कल भी पढ़ायता है आज भी पढ़ा रहा हूँ एक भीया ने कल प्रशन पूछ दिया कि सर विश्रान्थ का अर्थ आपने नहीं बताया है और पता नहीं किसका यार मैं फिर बता रहा हूँ श्रान्थ का मतलब होता है ठका हुआ श्रान्थ का मतलब ठका हुआ वी उपसर्ग लगता है विशेस अर्थ में विशेस रूप से ठका हुआ यानि ज्यादा ठका हुआ मधूर का मतलब होता है मुलायम, सुन्दर, आसान समझ गया है मधूर मतलब मुलायम, सुन्दर, आसान जो ज्यादा आत्मी है हो उसको कहेंगे मधूर मधूर विश्रान्त और एकांत जगत का सुल्जा हुआ रहस्य यह जो संसार मेरे सामने दिखाई दे रहा है संसार में चारो तरब जहां केवल दुख ही दुख व्यापत है संसार में जहां केवल मोह और माया के बंधन व्यापत है क्या इस संसार के कोई रहस्य हो तुम क्योंकि मेरे सामने तो दिखाई दे रहा कि संसार समत हो रहा है फिर भी तुम यहां जीवित बचे हुए हो क्या इस संसार का कोई रहस्य हो इस संसार की कोई ऐसी गुप्त विशेशता हो जो मैं नहीं जानती आगे कहते हैं एक करुणा में सुन्दर मौन और चंचल मन का आलत से तुम्हारे चेहरे पे करुणा दिखाई दे रही है तुम्हारे चेहरे पे आवसाद यानि डिप्रेशन दिखाई दे रहा है इसके बाद भी तुम्हारे आँखों में चंचलता है तुम्हारे चेहरे पे कौतू हल है यह जो सुन्दरतात में तुम मौन धारण किये हुए हो यानि तुम क्या है बहुत ही जादा आभा वाले दिखाई दे रहे हो बहुत जादा तेजवान दिखाई दे रहे हो बहुत जादा सुन्दर दिखाई दे रहे हो लेकिन तुम इतने अस्थान है यहां कोई नहीं है अकेला मनु है और अकेले मनु के कान में आवाज जाती है क्या यहां मेगे अलावा कोई और भी है क्योंकि मनु तो यहां मन बैठा था कि सब कुछ समापत हो गया आप तो कुछ बचाई नहीं जब कुछ बचाई नहीं है तो फिर यह आवाज क की वाजी में याणि श्रग्धा की आवाज इतनी मीठी इतनी sentence जनकार वाली थी कि मनुका मन स्वतह आकरशित हो गया लिखा है जैसंका उस्पर-。शाधी ने सुना यह मनुने मधुखुंजार। मधुखुंजार का मतलब एक बहुत प्रेमयुक। भहुत ही मीठी वाग्ली में आवाज सुनी ठीक है मधुकरी कासा जब सानंध आनंध के साथ मधुकरी का मतलब क्या होता है विक्षा यहाँ पे अर्थ लेंगे कैसे यहाँ पे अर्थ लेंगे कि जो श्रद्धा के तरफ से जो उनको एक उपहार मिला है आग्रह मिला है यह जानने का कि तुम कौन हो मनु यह मान बैठे थे कि मनु अब सब कुछ समाप्त हो गया उस समय एक उपहार रूपर यह श्रद्धा उनक करी का अर्थ यहां हम आशा से ले सकते हैं कि एक भविष्य की आशा के रूप में मनों को प्राप्त होता है क्या श्रद्धा का जवाब या श्रद्धा का वारी कि ये मुख नीचा कमल समान प्रफी का क्यों जो सुंदर छंड प्रथम कभी कौन आधी कभी वालमी की पिछले क लोग है जो महर्शी बालमी की के मुख से निकला था महर्शी बालमी की को कहा जाता है आधी कभी या प्रथम कभी जिस प्रकार से प्रथम कभी यानि वालमी की के मुख से या सुंदर छंद निकला था वैसे ही स्रद्धा के मुख से एक सुंदर वारी निकली थी कौन सी वा कौन मन किये मुख नीचा कमल समान मुख कैसा है उनका कमल के समान है कमल के समान कोमल है कमल के समान सुंदर है कमल के समान बगिया है समान लग जाने के वज़े से आपके उपमा लगी हुई है कमल रूपी अपने मुख को नीचे किये हुए अनुभाव लगे करने और मन में आनं थोड़े स्पीड में चल रहा हूं क्योंकि हम पिछले वीडियो में पड़ चुके थे बस मैं केवल रिवाइस कर रहा हूं जिसको कहते हैं रिकाप एपिसोड को जिक्कत तो नहीं है ना हाना ही बोलते जाएगा यही तो मुझे मतलब आप क्या बोलते इसको जैसी यह आप लोग का तरीका है ना कमेंट करने का समझेए यह मतलब मुझे बहुत आहला अजित कर लेता है ठीक है मतलब मैं जब पूछता हूं कि आप लोग को कुछ पूछना है कहीं से कुछ फशा है और आप कर देते हो याद नहीं फशा है हां मतलब जीतने एक्टिविटिय जीतने अनर्जी से मैं पूछता हूं सारी अनर्जी आप लोग डाइन कर देते हैं मेरी अनर्जी नही हुआ यहां इकों सा हर्मोन लेके आ गया रहां क्लियर है वेरे गोड्य वेरे गोड्य वेरे गुड्य रिटेश वर्मा दूबागा समझना हो का वीडियोरिवाइंड करके देख लिएगा दोस्त अभी महमको नहीं लगदा कोई बहुत दिक्कत है जिसको कॉल करना हो भाईया नमस्कार रुग जाए एक मिनेट रिमूव एक जटका सा लगा शहर्स निखरने लगे लुटे से कौन गा रहा यह सुंदर संगीत कौमा है यहां पर ध्यान दीजेगा मनु को एक जटका लगा श्रगधा की आवाज सुनकर के मनु को जटका लगा अरे कौन बोला धर्ती पे कोई है नहीं मैं अकेला बचाओं बोला कौन पीछे से एक जटका सा लगा लेकिन उस जटके में हर्स जुगा हुआ था सहर्स प्रस देख चुके थे वह मनु जो इस समय गंभीर अवसाद से पीलित थे वह मनु जो इस समय पूरित से दुखी थे परेशान थे उनहीं के लिए पर्युक्त हुआ है लूटे से वह मनु जो लूट चुके थे यानि जिनका आत्म विश्वास गिरा हुआ था वे मनु निरखने लगे निरखना का मतलब होता है निरखन करना यह नया शब्द है ध्यान दीजेगा पिछले वीडियो में मेरे से गरबर हो गया था मैं साब बता रहा हूं मैंने इसको निखरने पर लिया था निरखने शब्द है यह शब्द है निरखन यह निरखन का तदभाव है निरखन खोजना निरखना मतलब खोजना निरिक्षर करना ये देख लिजेगा पिछले वीडियो में गलती हुई थी इसलिए मैं इसको सुरू से चल रहा हूं लेकर के मैं फिर से हाथ जोड़ के चमा पराथी हूँ आप लोग प्रीजन निरिक्षर सब्द है मैं इसको जटके से परते समय निखरने पढ़िया था ये सब्द है निरखने लगे यानि मनु अंदाजा लगाने लगे परिक्षर करने लगे कौन है तो ये निरखने का मतलब गया नि क्यों कि शरद्धा की आवाज में क्या है मधुलका है शरद्धा की आवाज में क्या है गुझार है कहा कौन यह संदर संगीत गा रहा है किसने पूछा कि तुम्हों हो कुतूहल रहने सकाband surtout कुतूहल का मतलब प्रीयोक किया गया है कुतूहल यानि मनु के अंदा बेचैनी शुरू हो गई मनु के अंदर बेचैनी हुई यह जटका सक्त लगा मन में आनंद आया लगे सोचने कि आखिर यह पीछे से कौन इतना सुंदर गीत गा रहा है और ऐसा सोच करके मनु के अंदर की बेचैनी उठी और वो बेचैनी मौन नहीं गहने दी यानि मनु को बोलने के मजबूर कर दी कि नहीं मनु तुम भी कुछ बोलो मनु अब शांत नहीं गह पाए कोई दिक्कत नहीं सही हो गया हो गया अभी अरे भाई कावे साहत कभी कास भी हो जागा यार उसका वीडियो बनाऊंगा का है कि अब पिछला वीडियो बना हुगा वो भी देख ले ना भ चले मनु ने क्या कहा कुतूहल रहन सका फिर माउन अब मनु ने अपना सिर उठाया क्यों क्योंकि मनु अपना सिर नीचे की हुए थे अभी पीछे हम लों देखा कि ये मुख नीचा कमल समान मुख नीचे करके ऐसे जटके से क्या कर सकते हैं अभी का है कौन बोला जटका स जीवित है ठेक नयन का इंद्रजाल अभिराम नया शब्द आया इंद्रजाल एक शब्द इसको पकड़िएगा इंद्रजाल का मतलब होता है जादू जिसको जादू कहते हैं न हम लोग जादू दिखाया जाता है तोपी में हाट डाला कबूतर निकाल लिया फिर तोपी में हाट डाला, उसी में से खरगोश निकाल लिया, फिर तोपी में हाट डाला, उसी में से फूल निकाल लिया, जादू, जादू का संस्कृत सब्द है इंद्रजाल, इंद्रजाल कहते है जादू को, कहा नयन का इंद्रजाल, अभिराम, नया शब्द, अभिराम फिर नोट करिएगा अभिराम कहीं पेन से नोट करिएगा अभिराम का मतलब होता है अत्यंत सुन्दर अभिराम का मतलब अत्यंत सुन्दर ये देखिए सब्दों में पहचान करने के लिए अभिराम अगर ये वह रहता वकील वाला वह तो इसका मतलब हो जाता बिना रुके पिना ठके लेकिन अभिराम यानि भव आ गया तो इसका मतलब होता है बहुत सुन्दर अत्यधिक सुन्दर ठेक हाँ नयनका इंद्रजाल अभिराम वो सोचे कि अरे यह हमारे नेत्रों को कोई धोखा तो नहीं हो रहा है सही बात है नेत्रों को कोई धोखा तो नहीं हो रहा ह नयनका इंड्रजाल, अभिराम, कुसुम बईभव में लता समान सुरब्धा कैसी है? लता के समान है और कुसुम रूपी बैभव से संपन्न है जब कोई व्यक्ती सुंदर होता है, तो कैसा होगा? आप भूशोंगों से युक्त होगा अगर कोई लता सुंदर होगी तो कैसी होगी अब देखे व्रिक्ष जो है वो पुरुष पात्र है व्रिक्ष होता है पुरुष लेकिन अगर हमको पौधों में महिला पात्र खोजना हो तो क्या करेंगे लताएं होती है तो क्योंकि ब्रिक्ष तो होती नहीं ब्रिक्ष तो होता है तो ब्रिक्ष अगर पुलिंग है तो उसका इस्त्रिलिंग अगर ढूड़ना होगा हमको पौधों में तो लता ही तो मिलेगी अर्थाक स्रद्धा कैसी थी हर एक अंग विभागसी एकदम सुंदर थी कितनी सुंदर चंद्रिका से लिपटा घंशाम मानो ऐसा लग रहा है क्या घंशाम यहाँ पे दो अर्थ लेंगे एक घंशाम का मतलब हो गया क्रश्न जैसे क्रश्न गोपियों से लिपटे रहते थे और नहीं तो जैसे बादल चंद्रमा की चांदनी से लिपता हुआ है रात का स्वच्छ आकास हो उसमें छोटे छोटे बादल हो और बीच भी इसमें चांदनी छिटक के आती हो यानि श्रद्धा का जो सरीर है वो बिल्कुल ऐसे ही सुंदर दिखाई दे रहा है जे शिवम बर्मा भीया ये भागवत कथा जब हम लोग सुग करेंगे तो उसमें बताएंगे अभी जो चैप्टर पढ़ने जो चैप्टर में लिखा है उसको पढ़िए अरे भाई अभिराम मने पत्मी नहीं होता है शोक्तिवारी भीया अशोक्तिवारी चितपड़ा गाउं अभिराम का मतलब होता है सुन्दर बहुत सुन्दर आवशक्ता से ज़्यादा सुन्दर अभिराम मने पत्मी नहीं होता है भाई ऐसा मत करिएगा ठीक है कहीं कोई दिकत देखिए समान प्रयोग हुआ है लता के समान इसलिए रूपक नहीं होगा उपमा लगेगा अमन भी होता है फोटो कॉपी डुप्लिकेट कॉपी अनुकृती फोटो कॉपी डुप्लिकेट कहा हृदय की अनुकृती बाहर जितना कोमल हृदय उतना ही सुन्दर शरीर यानि लोग कहते हैं कि इनका जितना तन सुन्दर है उतना ही मन भी सुन्दर है बस इसी बात को हमारे जैस वह अपना जान करके उसने हमसे पूछा था कि कौन हो तुम आखिर इस निर्जन अनसान में कोई पूछने वाला ही था कहां उसने पूछ दिया था और था यदि कोई व्यक्ति दुखी हो सड़क की किनारे बैठा हो आपके परिवार में कोई बीमार पड़ा हो तो लोग जाते हैं क्या हाल चाल है ऐसा लोग करते ही नहीं करते हैं इतने के वज़े से उसको क्या मिलता है बीमार बैठी को आत्मवल मिल जाया करता है और जैसे ही बीमार बैठी को आत्मवल मिलता है तो क्या होता है वो ठीक होने की प्रोसेस में जल्दी जल्दी आने लगता है ठीक हो ऐ यही तलिया हृदय की अनुकृति बाहियोदार हृदय की जो डुपलिकेसी है यानि जो हृदय है बिलकुल वैसा ही शरीर भी सुन्दर है एक लंबी काया है और कैसे उनमुक्त है बिना बंधन के है एक लंबी काया काया मतलब होता है शरीर उनमुक्त का मतलब होता है बिना कि सी बंधन के मधुपवन कृड़ित जह सी सुसाल स्रभधा को देखके लगता है कोई साल का छोटा सा वृच साल एक ऐसा वृच है जो पर्वती विलाकों में होता कही जिसकी लख़ी बड़ी मजबूत होती है अब कोई छोटा सा साल का वृच हो ज्यादा बड़ाने है यानि छोटा सा कोई पौधा हवा के जोकों से हिल रहा हो तो जो सुन्दरता अनुभा होती है बिल्कुल वही लिया हिनोंने कि जिस प्रकार से कोई सिसु साल छोटा सा साल का व्रिक्ष मधुपवन यानि मधुर धीमे धीमी हवा के साथ खेल रहा हो और इतना ही नहीं वह साल का वरिच्छ सौरव से सन्युक्त हो यानि सुगंध से युक्त हो यानि साल का छोटा सा वरिच्छ जो सुगंध से भी युक्त हो और धीमी धीमी हवा के साथ खेल रहा हो तो जो सुंदर्तान वह होगी बिल्कुल वैसी ही सुंदर्ता श्रब्धा के अंदर दिखाई दे रही मैंने पहले बनाया कि चाया वाद का पहला नियम है कि यहां कल्पना वाद चलता है चाया वादी कविताएं जितनी हो कल्पना में चलती है इमेजिनेशन कल्पना करके ही यह कविता लिखी गई है सोच सोच करके यह वास्तविक्ता कविता नहीं है आप लोग क्यों सोच चिंतर करने लगते हैं ध्यान दीजिए फिर से मैं बता रहा हूं गौर्जियर से स्टूडेंट जो भी आपका नाम हो मुझे नाम नहीं मिल पा जादनी का ही तक्सम है संडूका नहीं बताता चलता हूं बाकी युवाल मुठा सभी अपके यह तो आप लोग लोग मेरे चैनल पर हैं जणों नहीं नहीं देखा है नावह एक अलग्सी वीडियो में नाग को सो बहुता हुँ देगा हूँ A-L-A-N-K-A-R by रविकांत सर्च कर लीजेगा तुरांत मिलेगा दो तरह के सब्दा लंकार मिलेंगा अब्दा लंकार मिलेंगे हर चीज का एक्जामपल भी मिलेगा आप देख लीजेगा पहले से बना बनाया वीडियो है जिसको जो पढ़ना हो अलंकार संधी पढ़नी है संधी वाई रविकांत समास पढ़ना है समास भाई रविकांत मुहावरे पढ़ना है मुहावरे वाई रविकांत हर एक चीज जो आपके बोड़ परिछा में पूछी जाती है हमारे चैनल रविकांत मरत्रपाथी पे अवलेबल है या जो चैनल है रविक निवन दलेखन जो चाहिए हर्ची जो लेवल है ठीक है पावन दूतिका भी है बना बनाया है देखें बीने भीया बता रहे हैं चले चले आगे गुट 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 थसारी भुषपूरी जी वा स्वागत बहुत धन्यबाद भाई रॉकी राज गुट ओके हाँ बिने भीया बिल्कुल पावन दूतिका दो दो बार है एक बार नहीं पिछली बार भी है चुकि इस बार रिसोसेस कम थे तो हम लोग सामाने उस्था म बना जो भी वीडियो आपको चाहिए वीडियो का नाम बाई गभी कांत खट से आएगा मत बाई लगाई है वीडियो का नाम प्लस इस पेस करके तब गभी कांत लिए आ जाएगा राम राम बैया भी वेगए मसरिग गांधार देश के नील रोम वाले मेशों के चर्म ढख रहे थे उसका बबुकांत बन रहा था कोमल वर्म मसरिग चिकने मसरिग का मतलब होता है चिकना गांधार देश के गांधार देश कहते हैं वर्तमान में जो अफगानिस्तान है जी हां अफगानिस्तान को गांधार कहते थे पुराने जमाने में बिनेविया बहुत ही योग यह ब प्राफी स्वागत आपने किया था इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बिने विया, बिने विया पढ़के नहीं पढ़ाते हैं, हम लोगो सासाथ पढ़ाते हैं, मस्रिर गांधार देश के नील, रोम वाले मेशों के चर्म, गांधार देश, अफगानिस्तान, उनको काट करके उनसे कम्बल बनाये जाते हैं, अब लिखा है मस्रिव गांधार देश के नीले रूमे वाले इस्पेसल क्वालिटी के जो है कौन? मेश, मेश यानि भेर, मेश यानि भेर, नीले नीले रूमे वाले भेरों के चमरे से बनाया गया जो वस्त्र था वह वस्त उसका वप कांथ ढख रहे थे, सुन्दर शरीर ढख रहे थे, वप मने होता है सरीर, कांथ सुन्दर, देखे रहे कांथ गड़़े सुन्दर, क्योँ मतलब अफगानदार देश के नील रूम वाले मेशों के चर्म, अफगानिस्तान गांधार देश यानि फिर से समझेगा गांधार देश वर्तमान का अफगानिस्तान उस समय गांधार कहा गांधार देश के नीले रूए वाले भेलों के चमरे से बना हुआ जो कपड़ा था वह कपड़ा उसके वापू यानि शरीर को ढख रहा था शरीर कैस ते और वह सरीर क्या था कॉमल वर्म बन रहा था यानि जो वस्त्र था वह सरीर पे और भी जादा कॉमलता को ड Interview शरी वन वस्त्रों में अधिक सुन्दर अधिक कॉमल और अधिक प्रभावशाली प्रसीत हो रहा था है गुड़ अशोक तिवारी जे मत घबराईए जो नहीं है वो आ जाएगा जो आ जाएगा उसको पढ़ लीजिए ओके चले आगे अब देखिए नीले रंग वाले भेंगों के चमरे से कपड़ा बना है तो कपड़ा किस रंग का होगा लाला रंग का किस रंग का होगा नीले रंग वाले भेंगों के चमरे से बना है तो कपड़ा भी तो नीला होगा नील परिधान बीच सुकुमार सुकुमार यानि श्रग्धा का सुकुमल सरीर नीले रंग के परिधान परिधान मतलब होता है वस्त्र परिधान यानि वस्त्र कपड़ा नीले रंग के परिधान के बीच में वह सुकोमल इस्त्री कैसी दिख रही थे खुल रहा म्रदुल अधखुला अंग अब कपड़ा पहने हुए हैं उसी में से मालिय इतना हाथ खुला हुआ है इधर भी इतना हाथ खुला हुआ है यह गर्दन के उपर खुला हुआ है यह जो खुला हुआ सरीर है यह गोरे रंग का सरीर है जो वस्तर पहन रखे हैं वो वस्तर कैसे हैं नीले रंग के वस्तर हैं तो नीले रंग का वस्तर और ये गोरे रंग का सरीर दोनों मिलके कैसे लग रहे हैं मुलायम कैसे लग रहे हैं कि मानो मेघ delegate बीच में बिजली का फूल खिला हुआ हो और वो हम बिजली का फूल गुला भी रंगता हो आकाश में बहुत सारे बादल और बादलों के बीच में बिजली चमक गई हो निले रंग का जो कपड़ा है उसका प्रतिमान ले लिया बादल और जो गोरे रंग का सरीर चमक रहा है उसका ले लिया बिजली यानि जैसे बादलों में बिजली चमकती है बिलकुल वैसे ही नीले कपड़ों में उसके अधुखुले अंग सुन्दर दिखाई दे रहे थे किसी को किसी प्रिकार की कोई दिक्कत शुखम परिधान का मतलब होता है वस्त्र आर्यन भीया परिधान का मतलब होता है कपड़ा अरे भाई बिजली का फूल नहीं होता है ऐसा लग रहा है कि फूल जो है अब फूल कैसा होता है सुन्दर होता है ना पीले रंग का होगा लाल रंग का होगा अब नीले रंग के आसमाने में जो बिजली चमकती है बिलकुल वैसे ही नीले रंग के कपड़ों में शुरधा क का शरीर दिख रहा था अब बिजली की सुंदर्ता को बताने के लिए बिजली का फूल कह दिया गया ठेक यह वास्तविक नहीं है फिर मैं बता रहा हूं कलपना शिल्टा की कहानी है ठेक गुड़ आगे कोई दिकार शेवंबर्मा जी बहुत बहुत धन्यवाद आप भी बहुत प्यारे स्टूडेंट हैं अगर आप प्यारे नहीं होते तो फिर मैं अच्छा टीचर कभी नहीं बन पाता क्योंकि देखें टीचर मैं सभी बना जब इस्टूडेंट बने आप अच् संडे को क्लास बंद रहती है अधुखुला मतलब आधा खुला हुआ कपड़े के बाहर जो सली निकला हुआ है आप मन सोच रहा है अपने मन में आप सुन्दर्था को देख करके आश्चरे में है मनु कहा आप वह मुख स्रगधा का मुख कैसा है स्रगधा के मुख पे कितन पश्चिम के व्योम पश्चिम का जो आकास है पश्चिम का आकास सुर्य पूरव में उदित होता है पश्चिम के आकास की बात कर रहा है पूरव से सुर्य की आभा पश्चिम के तरफ पढ़ती है कहा पश्चिम के आकास की तरफ और मानो कि पश्चिम के आकास व्योम का मत जाए गलग बात students से teacher होते हैं ठीक है students से teacher बनते हैं आप इस बात को मानिये व्यों का मतलब आकाश आह वह मुक पश्चिम के व्यों बीच जब घेरते हो घंशाम अब सोच समझ रिए कि पश्चिम की दिशा में जब सायंकाल बादल घंड घिरते हूँ घंड शाम λरंग के बादल घिर जाते हूँ और अरुण रवि मंडल ला लरंग का सूर्य का मुख मंडल मतलब मुख होता है यहांपे मंडल सब्रमा मंदल का मतलब होता है आभा कमिख सूर्य का मुख उनको भेद करके जब दिखाई देता हो और वह च्छ वो ऐसे 26 मतलब अत्यानत सुन्दर अब समझे कि श्रगधा का मुख बिलकुल वैसा ही है नीले रंग के कपड़े मान लीजा अगर उसने सारी पहनी हो अगर मेशों से बना हुआ या उसने शाल हो उसके बीच में श्रगधा का मुख कैसा लग रहा है कि मानो नीले रंग का जो कपड़ा है वो घंशाम है यानि वो बादल है और उस बादल में पश्चिम के आकास में अगर बादल चाये हो और उन बादलों के बीच सूर्य निकल आवे सोचे कितना सुन्दर लएगा बादल चाये हो उन बादलों के बीच में सूर्य निकल आवे लाल लाल के रने चारो का मुद इखाई देगा है शब धाम अत्यांक सुंदर इस टेंजा क्लियर किसी को कोई दिक्कत क्यों किसी को कोई दिक्कत अरुन माने लाल अरुन माने लाल अरुन माने लाल अरुन मतलब सूर्य भी होता है अरुन माने लाल फिलहाल अरुन मतलब यहां पर लाल आएगा क्योंकि रवी शब्द आया हुआ है अरुन का मतलब होता है लाल गुट आज दिल से भी ज़्यादा मज़ा आ रहा है क्यों पर क्लास में लोग पढ़ ले थे उसके पेच्छा आज ज्यादा मज़ा आ रहा है इतनी तारीफ कोई नहीं करता पुनित भीया है अब क्या किया हम लड़कों की किस्मत ही ऐसी है कौन तारीफ करेगा हमारी वैसे आप लोग के प्रत्में ग्रेटफुल हूं काफी तारीफ करते ह आप लोग हमारी पता है कल मैं होस्पीटल में था वहां टाटाय मीमोरियल बनारस में वहां एक भीया मिल गया मुझे बलिया का कौन यादो था मुझे याद नहीं आ रहा बलिया के बहां पर बैठा था थोले बाद आके कह रहा है पड़ाम किया कहा सर आप देवरिया के हैं मैंने कहा भीया देवरिया से हूँ तो फिर उसने पैश्वा दुआ रहा कि सर मैं धन्य हो गया मैं करताथ हो गया सर मुझे नहीं लग रहा था आप से कभी मेरी मुलाकात हो पाएगी और रहे वो सर आप यह वह ऐसे मतलत तमाम सारी बात हैं उसने बताया फिर अपने स्कू तो आप यादों बने है आप यादों बने शीवम बहिआ बहिआ बहिया बहिआ था-ठारी नहीं करेंगे हम आप पहूंगे लेक्वेित नहीं नहीं और बहूंगेिंहाँ तारिफ करना से संट्री पॉइंट है आगे चलें, बहुत तरीफ हो गई कभी का अंसर किया, थोड़ी श्रब्धा की तरीफ कर लें क्यों, अब श्रब्धा के चेहरा पता चल गया देगे पहले मनुने क्या देखा, शरीर कैसा है, कपड़े कैसे हैं, मुह कितना सुंदर है अब उसके बाल कैसे हैं, घिर रहे थे घुंगराले बाल, श्रब्धा के बाल कैसे हैं, घुंगराले बाल है कहां है अवलंबित, अंस अवलंबित, अंस मने होता है कंधा, अंस मने कंधा, कंधे पर आके टिके हुए हैं अवलंबित टिके हुए हैं अवलंब का मतलब होता है जिस पर भरोसा करके आदमी खड़ा रहता है यानि वह प्लेस या वह प्लेटफॉर्म जिस पर कोई चीज टेबल है कहा अंस अवलंबित मुख के पास ये जो बाल है वो घुंगराले हैं चेहरे के पास हैं और कंधे पे टिके हुए हैं नील घन सावक से सुकुमार, कैसे हैं नीले रंग के बादल के बच्चे, शावक मतलब होता है बच्चा, अब बादल का बच्चा, बादल अपने आप में सुंदर, अब बादल का बच्चा कितना सुंदर, बच्चे तो किसी के भी सुंदर होते हैं, कुटे के बच्चे बच्चे तो कोई भी सुंदर होते हैं होते की नहीं होते हैं क्या कहा बाल कैसे हैं घुंगराले हैं चेहरे के चारों तरफ हैं मुख के पास कंधे पर आके टिके हुआ यानि कंधे तक हैं कैसे हैं नीले रंग के बादलों के बच्चों जैसे सुकुमार जैसे कोई सुकोमल ब वैसे ही बाल हैं और मुख कैसा है विधुके जैसा है विधुमने क्या होता है कैके कानुताप जिसने पढ़ा होगा वो बता सकता है विधुमने क्या होता है कोई बता सकता है विधुमने कौन विधुमने क्या होता है अन्समाने कंधा साबितरी पांडे अवहलं ब्वित का मतलब उता है टिक हुए जिसक्थ हुए हो कौन बताएगा बिधिम उन्हेंग उता है कांड मैं कहीं कान अप स्कुलक में वहीं बताप आएगा कमेंट मैं दे dokument मैं देख रहा हूँ जल्दी बताईए बिधुमने क्या होता है चंद्रमा रितेश वर्मा चंद्रमा वेरी गोड़ अब मुह कैसा है तो मुह की उपमा चंद्रमा से लिया है मानो ये नीले रंग के सुकोमल बादलों के बच्चे चंद्रमा के पास अम्रित पाने को आएं हो उसी तरह से यह बाल जो है यह बादलों का बच्चा है मुह जो है वो चंद्रमा के समान है यह बादल जो है इस चंद्रमा के समान अम्रित प्राप्त करने के लिए आया है सोचे किस लेवल की कलपना हो सकती है श्रगधा के बाल घुंगराले हैं मुख के चारों तरफ हैं कंधे पे टिके हुए हैं मानो ऐसा लग रहा है कि नीले रंग के बादलों के बच्चे मुख रूपी चंद्रमा अब यह बादलों का बच्चा मने बादल यह बाल यानि जो उसके बाल है वो बादलों के बच्चों के समान है यानि बादल के बच्चे रूपी यह जो बाल है यह मुख रूपी चंद्रमा के पास अम्रित भरने के लिए आए हो अम्रित का पान करने के लिए आए हो कैसा लग रहा है उत्प्रेक्षा है अलंकार हां कैसा लगा इस्टेंजा कैसा है इतना खुबसूरत इस्टेंजा मुझे नहीं लगता कि पूरे चैप्टर में कोई है यह जो पूरा चैप्टर उतारा श्रद्धा मनुं का इतना खुबसूरत वर्णन किसी इस्टेंजा में न पर रहे थे घुंगराले बालस अंस अवलंबित मुख के पास नीर घंसावक से सुधा भरने को विदु के पास से सब्दिया पर लगा हुए घंसावक जैसे सुकुमार उपमा हो जाएगी बाकी यहां तक जहां पर है मानो ऐसा लग रहा है इसलिए यहां पर उत्परेच्छा हो जाएगी बाकी जहां तक बात है अंश अवलंबित है घिर रह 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 तो इस सब चीज में अनुपरास हो जाएगे तो आप लोग खुद खोश सकते हैं हमसे कापुछ वाएंगे ठीक है अब सावक है सो है सुकुमार है अब तीन बास सो आ गया फिर यहां पर अनुपरास छे साथ हो गया अनुपरास तो यह सब तो खुद आप लोग अपने मन से खोश सकते हैं भाई अरे टाइम होने दीजिए भाई राकी जी कैसा लग रहा है हां मजा रहा है आईए और कहते हैं मनु और उस मुख पर वो मुस्क्यान और उस मुख पर क्या है मुस्कान है केवल मुख नहीं है मुख और सुन्दर कव होता है भारुका जैसा मुख बना हुगा हो कि मुस्कुराता हुगा चेरा कहा और मुख पर वो मुस्क्यान और यह कतो मुख सुन्दर चंद्रमा जैसा मुख कैसा था मानों की पश्चिम का आसमान और उसके अंदर से सूर्य का मुख रहा हो इतना सुंदर है चन्रमा जैसा है और उस मुख पर मुस्कान अग पिकक पूछना है मतब सर्दा की सुंदर्टा वह क्या उप्टिम की मुस्कान है कि कहते है कोपल आप लोग आमका आशोक आप पोधा देखेंगे ज़ो नई नई पतिया निकलती हैं लाल लाल हां उसको कहते हैं किसला हैं हां मजा आ रहा है हां मजा कितने लोंको आ रहा है शिवम राजपू्ट जी क्या बात है सवागत सवागत beweजिश कमेश्टिक दिमार चाठता है किसा भग सारी भगें लुओable लुओability किसलियए बनाय लाल रंग की पंखुईयां यानि आप लोग जब सत्तंगान भुवान की कथा के लिए नहीं आम का पल्लो तोड खिलाते जम उपर का जब पल्लो तोड़ना लाल लाल निकला रहता है सुचे किता कोमल होता है मीठा भी होता है सुंदर भी होता है महकने में भी अच्छा लगत होता है ना वह सौ अलग भले हैं लिक काउंटिंग वही आएगा सुने सुकला जी काउंटिंग वही आएगी रत किसलय पर ले विस्राम मुख कैसा है लाल रंग के जो पत्ते निकले हैं उसकी तुलना कर लिया मुह से यानि श्रद्धा का मुख बिलकुल वैसा ही है जैसे आम की लाल लाल कोपल निकल रही हो एक दम नए नए जो लाल लाल पत्ते हैं बिलकुल जितने मुख मतलब मधूर जितने कोमल वो पत्ते होते हैं वैसा ही कोमल रत किसलय लाल रंग के कोपल वाले पत्ते उसी पर विश्राम ले रही है उसी पर आराम कर रही है उसके मुख क यानि मुख कैसा है लाल लाल पत्तों के समान है और उस मुख पर वह मुस्कान विश्राम पा रही है यानि मुस्कुराहट बनी हुई है वह कैसी है मुस्कुराहट आगे फिर और उपमाएं लेते हैं एक उपमा और लिया अरूंग की एक किरण और मलान मलान का मतलब होता है ग जिसमें ले शमातर भी गंदगी नहो और उनकी एक किरण अमलान अधिक अलसाई हो अभिराम मानो ऐसा लग रहा है कि एकदम प्राता काल की भोर कोई एकदम सुबह सुबह की सुरे की पहली किरण निकली हो और ऐसा मानते हैं कि सुर्य की पहली किरन्ग होती है उसमें आलस से जादा होता है मादकता जादा होती है अच्छा लोगों को होता ने सुबहरे से नीद भी खूगाती है आजही मैं सुबहरे पाँच बज़े ट्रेन से उतरा हूँ बनारस से लोटा, सुबा पांच बज़े ट्रेन से उतरा हूँ और घर आया हूँ तो सो गया हूँ, इस्कूल के लेट हो गया हूँ तो सुबा में आलस भी बहुत आता है कहा मानो ऐसा लग रहा है कि सूरे की एक सुन्दर साफ लाल किरां आलस से और मादक्ता से भरी हूई हो, बिल्कुल उसके चेहरे पर वैसी ही मुस्कान है जुस्रदा है मज़ा आ गया? कितने लोग को मज़ा आ गया? कितने लोग फसे गया भी मज़ा नहीं आया? और मज़ा चाहिए शिवम राजपूर गुड़, गुड़ मज़ा आ गया ना? डांसर सोवम से एक बार फिर से वाला मामला वीडियो रिवाइन आभी सेशन खताम होगा रिवास करके वीडियो देखेगा भई, मज़ा आएगा सुन्दर किरण नए पत्ते पर आराम कर रही है तो गुर्देव हम क्या करें? वही करिया जो बताया गया है, हम भी तो वही बता रहे है कि मुँपे मुस्कुराहट वैसे ही लग रही है जैसे अरों की एक किरण रत के किसले पर विश्राम ले गई हो मुस्कान भी विश्राम ले गई है किरन भी विश्राम ले रही है यानि किरन यानि मुस्कान बात तो वही है जो इसकूल में बता रहे है मैं भी तो वही बता रहा हूँ कि उस मुख पर मुस्कुराहट वैसी ही लग रही है वह मुस्कुराहट कहा है लाल रंग के पत्तों पर विश्राम ले रही हो कि एक तो स्रद्धा का मुख सुंदर और उस पर मुस्कुराहट बिल्कुल वैसे ही हो गया जैसे माने लाल लाल पत्तों पर सुगश की किरह पढ़ गई हो अर्थ तो भई मैं भी दे रहा हूं अर्थ कहां बदल जाएगा जो इस्कूल मेर्स बता गया वही हम भी बता रहे हैं इसकूल वाले गलत थोगे ना बताएंगे बाई मैं बड़ा आधर करता हूं सभी सम्माने सिक्षगरों का जितने भी आधरने सिक्षगर जूटते हैं उनके प्रतिमें से आभारी होता हूं सभी सिक्षगर अच्छा पढ अब कंठ से आवाज निकली है अभी तक चुप चाप एक तक सोचा है सुना है समझा है श्रद्धा को देखा है अब बोल रहा है मनु कापी कट क्या कोगा घाई कापी कट चाई पीने अशुक जी वा अकेले अकेले हां कहा मनु ने अब मनु वहां पर बोलता है डबल मेंट अब अब धर्ड़ी बीच आकास से लेके धर्टी तक पूरा बना जीवन रहस्य जीवन क्या हुआ है रहस्य बन गया है मैं समझी नहीं पाराओं कि यह क्या हो रहा है मनु अभी भी आउसाद में ही है देखा है श्रद्धा को बस कह रहा है कि इस उपर से लेके नीचे तक आस्मान से लेके धर्टी तक यह जीवन क्या है रहस्य बना हुआ है और इतना ही नहीं निरुपाय एक उलकासा जलता भ्रांत अभी हम लोग पिछले गया पाये थे उलका एस्ट्राइड्स जो उपर से ना आस तारे टूटकर के नीचे कितने लगते हैं क्यों पंकज भाई ने कि इस आकास और धर्टी के बीच यह जो हमारा जीवन यह रहस्य बन गया है निरुपाय है मैं एकदम इस समय हेल्पलेस हो चुका हूँ निरुपाय का मतलब हो तरह है अब बेरे पास कोई आप्शन नहीं बचा है मैं क्या करूं क्या न करूं एक उलका सा जलता भ्रांत मैं एक उलका के जैसा जल रहा हूँ समझिये कि जैसे कोई प्लैनेट तूट करके आग में पड़ गया हो एक उलका की तरह मैं जल रहा हूँ और भ्रांत हूँ भ्रम में परा हूँ भ्रांत का मतलब होता है भ्रम में क्या करें क्या ना करें यह कैसी मुश्किल है यह होता है भ्रांत क्या करें क्या न करें मैं भ्रांत शून्य में शून्य का मतलब अंतरिक्ष में आकाश में जहां कुछ नहीं है हमारे आगे पीछे सब कुछ समापत हो चुका हो उस सून्य में मैं असहाय होकर के घूम रहा हूं मनु ने अपने बारें परिचे दिया किसरद्धा ने नहीं पूछा था कौन तुम प्रश्ण यहीं था ना क्या था प्रश्ण याद आया कौन तुम शिवंभिया राश्वम राजपोजी मैं भी आपको उतना ही प्यार करता हूं कि इस पार मत रहेगा जितने लोग यहां हमको देख पा रहे हैं जितने लोग को मैं देख पा रहा श्रग्दा ने पूछा था कौन तुम तुम कौन हो मनु ने कह दिया मैं यही तो हूँ आका से लेकर धर्ती के बीच मैं ऐसे पागल बना हुआ गूम रहा हूं मुझे पता भी नी चल रहा कि क्या है कैसे है क्यों है बता लिया जवाब दिरिया खुस हो गई सिर्द्धा मिल जवाबया अब देखिये कौन हो तुम वसंत्के दूट तूम कौन हो हमारा तो हो गया सहल बता दिए हमकौन है और पिंड की तरफ जल रहे हैं आरों में के शिखा कि तरह सुंढर है तमाम उपाएं उसके उक्मान लग गए थ websindar ऊतना सुंदर सुंदर मैं कौन हो मैं तो बटा दिया कौन हो मैं मैं तो उल्का के जिल्टैब करना हस्थ विरस पतज़र में इस समय संसार क्या है पतज़र की तरह हो गया है इस वृट्ष के सारे पत्ते गिर जाए उसको कहते हैं पतज़र जारे का महीना उसमें उसमें पत्ते गिरा देते हैं खास करके जो ठंडे प्रदेस हैं उधर यह होता है भारत में तो पतज़ग आता भी नहीं है कुछ निश्य चेत्रों में आता है वीरस पतज़ग में अतिसकार इस पतज़ग में यानि इस समस्या प्रधान समय में तुम वसंत की तरह दिखाई दे रही हो तुम कौन हो घन तीमिर में घने अंधकार में घन तीमिर बहुत गहरे अंधकार में तीमिर का मतलब होता है अंधकार बहुत गहरे अंधकार में बिजली की रेखा की तरह तुम दिखाई दे रही हो बहुत तेज गर् या आप कैसे हैं मतलब तुरंते बैना फिर लेते हैं हमको बता दिया अच्छे हैं आप बता ये कैसे हैं ना पूछें तो ये क्या है ये सिष्टा चार नहीं है ये एटिकेट्स में नहीं आता अगर कोई पूछा कि How are you I'm fine लेकिन तुरंत पूछे and you अगर आपने नहीं पूछा ते दलत है कोभी उसकी हाल चाल पूछनी है श्रगदा पूछ दी थी कौन तुम मनु अपना बता दिये अब बता के फिर उससे पूछ दिये कि तुम कौन हो जो इस नीरस पतजर जैसे समय में वसंत की तरह उतरी हुई हो इस घने अंदकार में वि अधुर बयार की तरह तुम बह रही हो तुम कौन हो समझाई बात किसी को कोई दिकत संदीप कुमार जी अरे मानो जब जो लगाएगा तो पथर को पानी बनना ही पड़े गया इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है चलिए सुना जाएगा भी लगाता लगा कहने आगंत अगंतुक व्यक्ति कोन है आया कोन है था कोन पहले से बोलिए लगा कहने आगंतुक व्यक्ति मिटाता उतकंठा सविशेस दे रहा हो कोकिल सानंद सुमन को जो मधुमै संदेश मैंने बताया कि मधुसिर नीचा किये हुए आवसाद में ग्रस्त बैठे हैं श्रग्धा आई उतकंठा का मतलब होता है जानने की इच्छा उतकंठा मतलब जानने की इच्छा विशेस रूप से मनु ने जो प्रश्ण पूछा था कि तुम कौन हो कि इतने गंभीर वाया पतचर में जो है तुम बसंत की तरह दिखाई देगे तुम कौन हो तो श्रग्धा ने इस कैसे बोली मानो कोई कोयल जो है आनंद पुर्वक किसी पुस्प को मधुर संदेश दे रही रही हो यहां पर कोयल पॉफम कऊन व पुस्प कन मनु यानि नहीं कहा था नहीं कि कि इो मख नीचा कमल समान मनु का मख कैसा है उनका मुख भी कमल कर समान है बस Москвे मुर जया हुआ है फिलाल active नहीं है कहा कि Eldra युद्टि उनकी उत्कंठा ने बन कि उत्कंठा को विशेष्ण रुफ से मिटाता हुआ विशेस रुफ से समाप्त करता हुआ एक दम बिल्कुल जैसे कोई कोयल बोल रही हो जैसे कोई कोयल बोल रही हो और किसी पुष्प को आनंद दायक संदेश प्रेशित कर रही हो क्लियर किसी को कोई दिक्कत किसी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत अभी हम लोग कहां पहुंच गए आठ में पर बहुत बचा हुआ है यार अभी हम लोग आठ में पहुंचे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ बापरे ज्यादा बचा हुआ है कोई बात नहीं एक दो तीन और लाएगा खतम हो जाएगा चलिए कल इसके आगे पढ़ेंगे अब हम लोगी कैप पर नहीं जाएंगे यह भाग एक हो गया अब कल हम लोग भाग दो पर चलेंगे ठीक है अभी किसी को कुछ और है उसमें से जो आज हम लोग ने पढ़ा इससे रिलेटेड कोई क्वेस्चन अगर आपके पास हो तो बता थे शोवा मिस्टर ऑफिशल जी नमस्कार बाबू बहुत बहुत थोड़ा थोड़ा आया ज्यादा नहीं अच्छा कोई बात नहीं तो अभी क्या कर सकते हम लोग उलका का मतलब होता है तूटा हुआ तारा जो जलता हुआ कास में गिरता है एस्ट्राइड एस्ट्राइड बताया हुँ क्योंकि मुझे अच्छा लगा है वीडियो भी शेशन एंड अप होगा ना उसके वास्ते आप से द्रिवाइस करके देख लीजेगा मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं ठीक है जी चपला मतलब बिजली शिवंबिया चपला यानि बिजली प्रिथिवी पुत्र किसकी रचना है साइड वास्ते आपरवाल की है देखना पड़ेगा मुझे बहुत याद नहीं आ रहे है प्रिथिवी पुत्र साइड उनी का है वास्ते आपरवाल का ही mcq question काब्या हमने करा रखा है mcq हमने करा रखा है mcq स्पेस रविकांसर मिल जाएगा ठीक है चलिए तो फिर आज के session को यहीं पर hold करते है और कल शाम को साथ बज़े फिर मिलते हैं इंगलिश के लिए आठ बज़े मिलते हैं हिंदी के लिए अच्छा आप लोग में इंगलिश की class आप लोग करते हैं English वाली जो class चलती है हमारी यहां पर जो Dean sir पढ़ाते हैं आप लोग करते हैं English वाली class कैसी चल रही है English वाली class कैसी लगती है आपनों को आप नहीं करते प्रशान भाई देखे इंगलिशी class भी हमारी channel पर बहुत अच्छी चलती है साम को 7 बजे साम को साथ बजे इंग्लिश और आठ बजे हिंदी तो प्लीज आप लोग देखना मत बूलिए बहुत अच्छा शेशन चल रहा है और मैं आपको फिसे बता दे रहा हूं कि जो शेशन हमारे पास चल रहा है यह 95 पलस वाला ही शेशन है हमारे चैनल के बचे 95 से कम नहीं लाए सिंग डांट सुन गई कोई बात हैं देखिए टीचर की डांट जानते हैं बहुत बड़ा अश्रवाद होता है ठीक है जो सोना जो सोना चोट नहीं खाता है न वह आभूशर नहीं बनता आभूशर वही बनता है जो चोट खाता है हथाउल की वही सोना अभूशर बनता है तो आग में जलता है जाइज सी बात है कि अगर डांट सुनने को मिली है तो इसका मतलग है कि हम एक श्टेप उपर उड़ गए पक्का है हम आगे बढ़ गए ठीक है इससे घबराना नीचे यह सवभाग गया है कि हमको डांट सुनने को मिल रहा है तो पता ने कितने आप आग आपको अपना समझता तभी तो इसके लिए चिंता नहीं करते यह स्वभाग गया है अमनों का जी पत्थर पर हथोगी न पड़े तो भगवान नहीं बनता ओके तो फिर आज के शेशन को यहां वाइन अप किया जाए बाकी कल मिलने का वादा शाम को साथ बजे इंग्लिश करता हूं और बच्चों आपको बहुत सारा सने बहुत सारा प्यार बहुत सारा आश्रवाद प्रेशित करता हूं जीवन में हमें साथ उच्चता मुचाई को पराप्त करें यह शश्ची हों इसी मंगल कामना के साथ नमस्कार सस्रियकाल जैहिन